Masood Hashmi जी भी हमारे साथ अब स्टूडियो में जुड़ गए। मसूद जी, स्वागत है आपका। वैसे इनके परिचय में मुस्लिम स्कॉलर लिखा है, लेकिन आपने कहा तो मैं आपको एक सोशल वर्कर के तौर पर इंट्रोड्यूस करती हूँ।
Thank you thank you.
Masood Hashmi जी, ये जो चर्चा अब चल पड़ी है कि modi जो स्कीम लेकर आ रहे हैं, फिर चाहे वो उज्ज्वला योजना हो, वो सौभाग्य योजना हो, सिलेंडर पहुंचाना हो, घर देना हो, आवासीय योजना हो, उसमें मुस्लिमों को लाभ मिल रहा है, ये आंकड़े सामने आए हैं। इसके बावजूद अभी दो मेहमानों को आपने सुना जिनका ये कहना है, रहमानी साहब का, पठान जी का, कि जब तक आप पॉलिटिकल हिस्सेदारी नहीं देते हैं तब तक अपलिफ्टमेंट पॉसिबल नहीं है।
देखिए, जहाँ तक जो सरकार की सुविधाएं हैं या सरकार के काम हैं, सरकार अगर सड़क बनाती है तो वो सबके लिए बनाती है, उस पर लिखा नहीं होता कि इस पे हिंदू चलेंगे या सिर्फ मुसलमान चलेंगे, सभी उसका उपयोग करते हैं, सभी उसका फ़ायदा उठाते हैं। इसी तरह जो भी सरकार की स्कीम्स आई हैं या आती हैं, डेफिनेटली उसका फ़ायदा सभी लोगों को मिलता है। और कुछ अधिकारी ज़रूर वहाँ बैठकर वो कुछ कर सकते हैं गड़बड़ कि इसको नहीं देंगे उसको नहीं देंगे, लेकिन सरकार की ऐसी मंशा नहीं होती है, मेरा मानना है। आ, लेकिन जिस स्पीड से आ, कुछ आ, कुछ आ, ऐसा चर्चा की जा रही है और लोगों तक पहुंचाया जा रहा है नफरत का माहौल, उससे हमें ज़रा सी तशवीश ज़रूर है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। जहाँ तक बात है भागीदारी की, तो इसमें भी कोई शक नहीं कि जब तक सत्ता में भागीदारी नहीं होगी, जब तक सियासत में और जो अभी हर्ष जी मैं को मैं सुन रहा था, वो कह रहे थे कि अगर किसी किसी प्रदेश के अंदर किसी जनता की किसी खास वर्ग की सोच ही ये बन जाए कि इसको हराना है, तो वहाँ गड़बड़ हो जाती है। देखिए, हमने बंगाल के अंदर देखा कि भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए तमाम लोग ममता बनर्जी के पीछे आगे खड़े हो गए, उसका ममता बनर्जी को फायदा जरूर पहुंचा, लेकिन अगर आप आज अगर आप आज की तारीख में उठाकर देखेंगे वहाँ के लोगों को, वहाँ के मुसलमानों को, तो वहाँ के मुसलमानों को कोई ख़ास फ़ायदा नहीं पहुँचा। इसी तरह दिल्ली के अंदर अरविंद केजरीवाल को जितवाने के लिए, भारतीय जनता पार्टी को हरवाने के लिए मुसलमानों ने, दलितों ने, ओबीसी ने, सब ने आम आदमी पार्टी के पीछे आ गए और अरविंद केजरीवाल के पीछे आ गए। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने जितनी भी मुस्लिम संस्थाएं थीं उनको नज़रअंदाज कर रखा है, तमाम मुसलमानों को नज़रअंदाज कर रखा है और मुसलमानों को कुछ नहीं दिया। तो मुसलमान अगर ये सोचता, और पिछहत्तर साल से यही हो रहा है, इसे हराना है, इसे जिताना है, इसी चक्कर में मुसलमानों को कुछ मिल नहीं पा रहा। मुसलमानों के जो लीडर्स हैं, मैं वारिस पठान जी को वेलकम करता हूं, तस्लीम रहमानी जी को वेलकम करता हूं, आप सुने जाते हैं, आप लोग ऐसा इनिशिएटिव कीजिए कि इसको हराना है, इसको जिताना है, ये वाली पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, बल्कि सत्ता में भागीदारी ठीक है। भारतीय जनता पार्टी के कुछ लीडर बहुत गंदी बातें बोलते हैं, बहुत खराब बातें बोलते हैं जो अच्छी नहीं लगती, लेकिन आप अपनी मौजूदगी उसमें दर्ज कराइए ना, आप तमाम लोगों को समझाइए कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी को हराने और किसी को जिताने के लिए सिर्फ इलेक्शन लड़े, बल्कि हमें देखना यह चाहिए कि हमारे हमारे क्षेत्र में, हमारे इलाके में कौन जीतना चाहिए। ये चीज
अच्छा, ऐसे ऐसे में हर्षी, एक छोटी सी टिप्पणी मैं इस पर आपकी चाहती हूँ। देख, देखिए, उत्तर प्रदेश में ऐसे बहुत सारे इलाके थे जहां पर जब हमारे संवाददाता घूम रहे थे वहां पर उनका कैंडिडेट हिंदू है। मैं अग्रवाल साहब की बात कर लेती हूँ, कैंडिडेट हिंदू है, लेकिन वहां के मुस्लिम वोटर्स ये कह रहे हैं वो तो हमारा भाई है, हम उसको जिताएंगे।
नहीं, मुझे लगता है कि ये कोई गलत नहीं है। मुझे लगता है कि हिंदू मुसलमान कोई भी किसी को वोट दे, यही डेमोक्रेसी का मतलब यही है।
यही डेमोक्रेसी है।
लेकिन जो Masood Hashmi जी ने कहा उसको थोड़ा सा मैं और विस्तार देता हूं। देखिए, जब आप ये कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए सारे मुसलमान एक हो जाओ, 2019 के लोकसभा चुनाव में ये मायावती जी ने कहा था, जो गठबंधन भी हुए वो क्यों होते थे कि भाजपा को हराना है। तो जब आप तक म्यूचुअली नहीं बढ़ेंगे, आप एक तरफ से आप सोचेंगे, और भारतीय जनता पार्टी के लिए भी ये कठिन है क्योंकि एक राजनीति में एक सबके एक खांचे बन जाते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी कोशिश करती हुई दिखती है। जब आप संघ प्रमुख को सुनते हैं और वो कहते हैं कि हम तो ये कहते हैं भाई कि इस धरती पर जो भी है वो एक ही है, आप किसी समय में मुस्लिम बन गए होंगे, आपकी अपनी पूजा पद्धति वो अलग होगी, लेकिन इससे भी आगे बढ़ के जो बात है, जब narendra modi ये बात कहते हैं और गवर्नमेंट स्कीम्स को, मुझे बड़ा अच्छा नहीं लगा कि तस्लीम रहमानी कह रहे हैं कि ये भीख है। क्या भीख नहीं है भाई? ये देश की जनता का अधिकार है जिसको संविधान ने सबने एक बराबर बनाया। तो ये जो एक बराबर संविधान ने बनाया, अगर ये एक बराबर होना है तो आपको इससे उबरना पड़ेगा, वरना कोई सच्चर कमेटी जब आपको बताती है कि मुसलमान बड़े बड़े नेता कांग्रेस में होते रहे लेकिन मुसलमानों की हालत नहीं सुधरी, इसका कोई जवाब है क्या आपके पास?
लेकिन शायद समस्या तब आती है। हाँ, लेकिन लेकिन मुझे लगता है समस्या तब आती है जिस बात का इशारा गौरव जी ने अपनी शुरुआत में अपने बात में कहा कि रहमानी जी, समस्या ये है कि अब मनमोहन सिंह जैसे प्रधानमंत्री narendra modi मंच से ये नहीं कहते हैं कि पहला हक मुसलमानों का है, सभी का बराबरी का हक है। और शायद ये बात आ, आप लोगों को या शायद कुछ आप जैसे और थॉट प्रोसेस के लोगों को नागवार गुजरती है।
नहीं, देखिए, हमको ना तो इससे कोई खुशी है कि कोई प्रधानमंत्री जी खड़े होके लाल किले की प्राची पे कहें कि पहला हक मुसलमानों का, बिल्कुल कोई खुशी नहीं। और इससे भी खुशी नहीं है कि जितना दिया नहीं उससे ज्यादा गुणगान रोज आना सुबह से शाम तक 24 घंटे टेलीविजन पे बीजेपी के प्रवक्ता, वो तो एक दिन कहा प्रधानमंत्री ने लाल किले पे खड़े होके, या तो बीजेपी के प्रवक्ता रोजाना ताना देते हैं कि मुसलमानों को दे दिया, मुसलमान जो देना है वो दिया नहीं, जितना देना है उतना दिया नहीं, और उसके बाद एहसान रोजाना जताना, तो ये भीख देना नहीं तो क्या है। आप इनेबिलिटी की बात करते हैं, आपके 245 एमएलए यूपी में कैसे हार गए? क्या क्या आपने उनकी विनेबिलिटी चेक नहीं की थी? कैसे हार गए? और वो सारी पार्टियां लड़ती हैं और कैसे जीत गए ये? क्या ये आपको विनेबिलिटी दिखाई नहीं दी थी? जो 34 जीत गए और जो सेकंड पोजीशन पे 80 रहे हैं, इनकी विनेबिलिटी आपको दिखाई नहीं दी थी? कैसे सेफोलॉजिस्ट है आपके कि आपको सिर्फ मुसलमानों की विनेबिलिटी दिखाई नहीं देती और जितने आपके लूजर्स हैं उनकी विनेबिलिटी आपको खूब दिखाई देती है। तो सब जानते हैं ये एक एक्सक्यूज है, आप हमें दो नंबर का शहरी बना के रखना चाहते हैं और एक किलो की जरूरत हो तो 100 ग्राम दे के सुबह से शाम तक गिनाना चाहते हैं, हमने दिया, हमने दिया, हमने।
ठीक।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप।